नमस्कार, मैं नेहल MP NEWS के खास सेगमेंट न्यूज़ रूम में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम आपसे न्यूज़ रूम में मध्य प्रदेश की तमाम छोटी बड़ी खबरों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए न्यूज़ रूम की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मध्य प्रदेश में होने जा रहे नगरीय निकाय चुनाव में पहली बार आम आदमी पार्टी की एंट्री होगी। भोपाल, इंदौर, जबलपुर, gwalior, उज्जैन समेत सभी नगर निगम, नगर पालिका और नगर परिषद में आम आदमी पार्टी इलेक्शन लड़ेगी। नेताओं का दावा है कि भाजपा कांग्रेस से पहले कैंडिडेट तय कर दिए जाएंगे और सड़क, पानी जैसे मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाएगा। इसके चलते इस चुनाव में भोपाल, इंदौर समेत कई शहरों में त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल सकता है। ब-, बात करें भाजपा कांग्रेस की तो भाजपा और कांग्रेस प्रदेश की दोनों प्रमुख पार्टियां कैंडिडेट तय करने में जुटी हुई हैं। दोनों का पूरा फोकस सोलह नगर निगम जीतने पर है, क्योंकि मेयर पद पर जीत ही अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में पार्टियों का भविष्य तय करेगी। ऐसे में दोनों पार्टियां पूरी ताकत झोंकने के मूड में हैं। कांग्रेस ने तो इंदौर, उज्जैन, gwalior, रीवा, जबलपुर, सागर में प्रत्याशियों के नाम भी लगभग फाइनल कर दिए हैं। दूसरी ओर बीजेपी का भी जिताऊ कैंडिडेट्स पर फोकस कर रही है। मेयर के चुनाव के लिए मौजूदा विधायकों को भी मैदान में उतारा जा सकता है। भाजपा कांग्रेस के अलावा आप भी पूरी ताकत के साथ मैदान में उतरने का मन बना चुकी है और कैंडिडेट्स के नाम पर मंथन किया जा रहा है। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के बाद पंजाब विधानसभा चुनाव में धमाकेदार जीत हासिल की। इस जीत का असर मध्य प्रदेश में जुड़ रहे सदस्यों के रूप में देखने को मिला। पंजाब चुनाव के बाद प्रदेश में अड़तीस हजार से ज्यादा नए सदस्य जुड़े। बात करें अगली खबर की, जहां कोयले को लेकर देश भर में मचे हाहाकार के बीच केंद्र के ऊर्जा विभाग ने सभी राज्यों को एक फरमान जारी किया है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा जारी किए गए इस पत्र में कहा गया है कि राज्यों को विदेशी कोयला लेना होगा। इसके लिए तीन जून यानी शुक्रवार तक राज्यों से सहमति भी मांगी गई है। और पत्र में यह भी कहा गया है कि यदि सहमति नहीं दी तो देसी कोयला भी सत्तर प्रतिशत ही दिया जाएगा। बता दें कि पिछले कुछ समय से कोयले का संकट बना हुआ है, इसीलिए राज्य खुद से विदेशी कोयला खरीदने के प्रयास कर रहे हैं। और केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय के अंडर सेक्रेटरी एस मजूमदार द्वारा जारी किया गया पत्र में सात जून तक की स्थिति में देसी कोयला साठ प्रतिशत किए जाने का जिक्र किया गया है। गौरतलब है कि देश के सभी थर्मल पावर हाउस यानी ताप बिजली घरों में देसी कोयले के साथ विदेशी कोयले का मिश्रण करके बिजली उत्पादन किया जाएगा। बात करें अगली खबर की, जहां ट्रेनों को चलाने के लिए सोलर पैनल से बिजली पैदा करने वाले भोपाल रेल मंडल के बीना सोलर प्लांट को जर्मनी में सराहा गया है। इसकी क्षमता एक दशमलव सात मेगावाट है। यह ट्रेन के लिए पच्चीस के वी एस बिजली दे रहा है। यह plant best use of zero carbon technology के तहत काम कर रहा है, जिसमें कार्बन उत्पादन का स्तर जीरो है। इसी बात के लिए जर्मनी के बर्लिन शहर में आयोजित विश्व स्तरीय सस्टेनेबल रेलवे अवार्ड के तहत इस प्लांट को जून दो हज़ार बाईस को सस्टेनेबल रेल पुरस्कार दिया गया। यह भारतीय रेलवे के में एकमात्र सोलर प्लांट है जो पश्चिमी मध्य रेलवे के तहत आता है।
बता दें कि कोयला आधारित बिजली कारखानों में कार्बन उत्सर्जन होता है। बीना सोलर प्लांट को यह पुरस्कार यूआईसी इंटरनेशनल नामक संस्था द्वारा दिया गया। यह संस्था विश्व में रेलवे क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कई पुरस्कार प्रदान करती है। यह नई नई तकनीकी स्थापित करने और पर्यावरण के लिए कम से कम खतरा पैदा करने वाले रेलवे को चुनती है और उनका उत्साहवर्धन करती है। इसी के तहत प्लेनेट श्रेणी के तहत जीरो कार्बन टेक्नोलॉजी के तहत ईस्ट जापान रेलवे कंपनी तथा भारतीय रेलवे दौड़ में शामिल थे, जिसमें भारतीय रेलवे ने दो अन्य प्रतिस्पर्धियों को पीछे छोड़ते हुए बाजी मारी और पश्चिम मध्य रेलवे भोपाल मंडल के बीना में स्थित सोलर प्लांट को उक्त पुरस्कार मिला। बात करें अगली खबर की, जहां पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह का बयान एक सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वह 2023 का विधानसभा चुनाव चुरहट सीट से लड़ सकते हैं। और अजय सिंह ने यह भी कहा है कि सोशल मीडिया में काफ़ी वक्त से उनके खिलाफ एक वायरल किया जा रहा था कि वे विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे, जैसी भ्रामक खबर भी सामने आ रही थी। उनके बारे में चुनाव न लड़ने की अफवाहें फैलाई जा रही थी। उन्होंने कहा है कि यदि कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ेगी, लड़े, लड़ाएगी और टिकट मिलेगा तो वह जरूर चुनाव लड़ेंगे और अपनी परंपरागत सीट से लड़ेंगे। आपको बता दें कि अजय सिंह कांग्रेस पार्टी का एक जाना पहचाना चेहरा है और छह बार से लगातार विधायक रहे हैं। उनका कहना है कि किसी कारण से पिछली बार वह चुनाव नहीं जीत पाए थे। विंध्य इस बार सबसे ज्यादा संख्या में विधायक बनकर आएंगे। बात करें अगली खबर की, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मध्य प्रदेश दौरा निरस्त हो गया है। एमपी में नगरीय निकाय चुनाव के लिए लगी आचार संहिता के चलते पीएम मोदी का दौरा रद्द किया गया है। पीएम नरेंद्र मोदी 14 जून को उज्जैन आने वाले थे और वे महाकाल पथ, रुद्र सागर और यात्री सुविधा केंद्र का लोकार्पण करने उज्जैन आ रहे थे। आपको बता दें कि सीएम शिवराज सिंह चौहान ने दिल्ली जाकर पीएम को आमंत्रित किया था और आमंत्रण दिया था, लेकिन अब यह दौरा टाल दिया गया है और आगामी चुनाव के बाद ही होने की आशंका लगाई जा रही है। बात करें अगली खबर की, जो मध्य प्रदेश में इस बार नौतपा बीते 12 साल में दूसरी बार सबसे ज्यादा तपा। प्री मानसून की बारिश के कारण शुरुआत में नौतपा के तेवर नरम रहे, लेकिन गुरुवार को इसने फिर से जमकर तपाया। सीजन में पहली बार टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस की दहलीज को पार कर गया। इस बार नौतपा के पहले ही दिन बारिश ने मौसम में ठंडक ला दी। लगातार पारा 40 डिग्री के करीब रहा, लेकिन मंगलवार को तापमान के तेवर फिर सख्त हुए। gwalior में पारा चवालीस दशमलव सात डिग्री पर पहुंच गया। यह नौतपा का सबसे गर्म दिन था। देश के सबसे ज्यादा गर्म शहरों में gwalior दूसरे नंबर पर रहा। मंगलवार को टॉप हॉट इलाकों में मध्य प्रदेश के तीन शहर रहे। मध्य प्रदेश के चार महानगरों की बात की जाए तो इस साल नौतपा में पारा नहीं चढ़ा। सिर्फ gwalior को छोड़ छोड़ दिया जाए तो यह पारा 44 डिग्री के ऊपर नहीं गया। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। और भी खबरों के लिए देखते रहिए MP NEWS।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।